नमस्कार दोस्तों, cricket with Sachin Bora में फिर से एक बार आपका स्वागत है। दोस्तों, tennis ball se perfect yorker ball kaise dalen, दोस्तों बहुत सारे दोस्तों का रिक्वेस्ट है कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाएं। दोस्तों आज मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जिससे आपका tennis ball एकदम परफेक्ट पैरों में ही गिरेगा जहां पर गिरना चाहिए। क्योंकि tennis ball के ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस और भी बनी हुई है, मैंने भी एक दो वीडियो पहले भी बनाए लेकिन कई लोगों के सही से समझ में भी नहीं आई। आज लेकिन वो तरीका बताऊंगा, इसके बाद आपको वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कोई यॉर्कर के ऊपर कि यॉर्कर परफेक्ट कैसे डाला जाए। दोस्तों lashith malinga कैसे यॉर्कर किंग बने वो भी मैं आपको बताऊंगा। जसप्रीत बुमराह ने भी वही tecknique आजमाई थी और मैं भी उसी हिसाब से बताऊंगा। उस और भी तरीके मैं बताऊंगा जो काफ़ी एक्सपेरिमेंट करने के बाद बनाए हुए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अगर चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि इस तरह के आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों सबसे पहले इसमें जो आता है वो आता है बॉल का रिलीजिंग। ये बहुत सारे दोस्तों के समझ में नहीं आ रहा है रिलीजिंग क्या है, कैसे कहाँ से करना है। देखो सबसे क्या होता है, हम लोग जब नॉर्मली बॉलिंग करते हैं, जब बॉल डालते हैं तो डालते समय हमको ये पता नहीं लगता कि हम हाथ से कब बॉल को छोड़ रहे हैं। क्या हम बॉल को यहाँ पर से ही छोड़ दे रहे हैं, क्या यहाँ आने के बाद छोड़ें या यहाँ आने के बाद छोड़ें, कहाँ पर से छोड़ने से बॉल कौन सी लेंथ में गिरेगी, ये tennis ball में लगभग किसी को नहीं पता है। जो काफ़ी आगे तक खेलते हैं उन्हीं को पता है। इंटरनेशनल में जब आप किसी cricket academy जाते हैं तो आपको सबसे पहले जो लेंथ है वो इसी हिसाब से बताते हैं बॉल का रिलीजिंग, कहाँ से आपने बॉल को छोड़ देना है। तो yorker ball में क्या है, आप खुद इसको ग्राउंड में प्रैक्टिकल आजमाएंगे तभी आपको पता चलेगा कि मेरी बॉल कहाँ पर से छोड़ने से यॉर्कर लेंथ जा रही है। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, इस चीज़ को नोट कर लेना और ट्राई कर लेना। जब आप बॉल यहाँ से छोड़ते हैं, ज़्यादा ही पीछे से छोड़ते हैं, तो आपकी बॉल फुल टॉस चली जाती है। कई लोगों की ये भी शिकायत होती है, मेरी, मैं कितना भी कोशिश करूँ मेरी ज़्यादातर बॉलें फुल टॉस जाती है। वो यही कारण है क्योंकि आप बॉल यहीं से छोड़ दे रहे हैं। जब आप बॉलिंग करके आ रहे हैं आपको पता ही नहीं लग रहा है मेरे बॉल कहाँ से छूट रहा है, तो यहीं से छोड़ दे रहे हैं। तो वो क्या है, जितना यहाँ से छोड़ोगे उसका रेंज क्या है उतना ही आगे जाएगा। थोड़ा सा आगे से छोड़ोगे तो इसका जो है रेंज नीचे आ जाएगा। जब आप यहाँ पर आगे छोड़ते हो तो इसका रेंज एकदम शॉर्ट लेंथ में चला जाएगा। तो जब भी बाउंसर बॉल डालते हैं आपने देखा होगा यहाँ से आने के बाद बिल्कुल यहाँ आके पटकते हैं, बिल्कुल नीचे आके यहाँ से रिलीज़ करते हैं, तब जाके शॉर्ट लेंथ जाता है। तो उसी हिसाब से आपने ये यॉर्कर का लेंथ चुन लेना है लगभग यहाँ से। तो यहाँ से मैं बता रहा हूँ थोड़ा आगे पीछे इसलिए हो सकता है क्योंकि आपका हाइट के हिसाब से थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, इसलिए आप क्या करना है, आपने यहाँ से छोड़ के भी देखना है, थोड़ा पीछे से छोड़ के, थोड़ा सा आगे, हर जगह से छोड़ के आपने ट्रायल करना है कि आपका बॉल कहाँ से छोड़ के यॉर्कर लेंथ में जा रहा है। उसके अलावा आपने क्या करना है, विकेट में जहाँ पे बल्लेबाज खड़ा रहता है वहाँ पे अगर आपके पास बल्लेबाज नहीं है तो दो जूते रख देने हैं। lashith malinga ऐसी प्रैक्टिस किया करते थे, जूते रखते थे। भाई देखो, अगर आपने एक परफेक्ट yorker किंग बनना है तो आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि tennis ball में इतनी मार पड़ जाती है, आपकी अच्छी खासी पेस है उसके बाद भी मार पड़ जाती है। स्पेशली जब डेथ ओवर होते हैं, लास्ट के जो ओवर बचे रहते हैं जिसमें बल्लेबाज ने छक्के ही छक्के उड़ाने होते हैं, तो वहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्लोअर और yorker. स्लोअर भी कई बार पिट जाती है तो आपके पास बेस्ट ऑप्शन रहता है yorker. आपके बॉल में ज़्यादा स्पीड नहीं भी है तो अगर आप perfect yorker डाल रहे हैं तो आप पिटने से बच सकते हैं। फिर yorker भी अलग अलग लाइन में है, कुछ पैरों में है, कुछ थोड़ा सा मिडिल स्टम्प में है, कुछ ऑफ साइड में है, तो वो भी मैं आप आगे चल के आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे दूसरा तरीका जो मैं बताया, आपने जूते रखने हैं, वहाँ पे कंटिन्यू आपने उन जूतों को ठोकना है, वहाँ से लेंथ में रखना। अभी मैं आपको ग्राउंड में एक्सपेरिमेंट करके भी बताऊंगा। तो वहाँ से आपने कंटिन्यू जूतों को ठोकना है। उसके अलावा अब क्या होता है कि बल्लेबाज आपने देखा हो tennis ball में मैक्सिमम क्या होता है कि चहलकदमी करता है, कभी इधर चला जाता है, कभी पीछे को चला जाता है, कभी आगे निकल जाता है, तो बॉलर कंफ्यूज हो जाता है कि यार बॉल कहाँ डालूं, ये तो आगे पीछे जा रहा है। उसकी वजह से भी आपका जो फोकस है yorker का वो ख़राब हो जाता है। आप कुछ लाइन अप, अपना लेंथ चेंज कर देते हैं बॉलिंग का। तो आपने क्या करना है, जब प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस करने के टाइम पर आपने कोई बल्लेबाज खड़ा कर देना है। प्रैक्टिस करने के टाइम पर उसकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी बैटिंग की, आपकी भी yorker की प्रैक्टिस हो जाएगी। उसको यही बोलना आपने कि आगे पीछे आगे पीछे जाता रहा, मेरे बॉलों में छक्के मारते रहे, तभी आपकी उस सिचुएशन में उस टाइप की प्रैक्टिस हो पाएगी। क्योंकि जब आप सडनली मैच में करेंगे बल्लेबाज तो भाई आगे भी जाएगा, पीछे भी जाएगा, ऑफ साइड में भी चला जाएगा, लेग में, ऐसे ही होता है tennis ball में, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए आपको ये करना है कि उसको बोलना है अपने प्रैक्टिस के टाइम पर, भाई आगे पीछे ऐसे ही मूव करते रहे, कहीं से भी छक्के उड़ाते रहे मेरी बॉलों में, तब आपकी yorker की प्रैक्टिस हो पाएगी। और उस टाइम पर आपने क्या करना, आपने मन में बिठाया मैंने yorker मारना है, आपका फोकस सिर्फ क्रीज होना चाहिए जहाँ पर आपने जूते रख के प्रैक्टिस की है। अगर बल्लेबाज को हिलते हुए आप देख रहे हैं तो फिर आप आगे पीछे डालने की कोशिश करेंगे, आपका yorker ख़राब हो जाएगा, या तो फुल लेंथ पड़ जाएगा या तो फुल टॉस पड़ जाएगा। तो इसलिए आपने प्रैक्टिस भी उस हिसाब से करनी है, बैट्समैन को हिलते हुए प्रैक्टिस करनी है आपने, तब आपका perfect yorker जाएगा। उसके अलावा मैं हमेशा पहले भी बताया करता था, अभी फिर से बता रहा हूँ, पहले दिन से ही आप फुल क्रीज से प्रैक्टिस मत करिए। अगर आप फुल पिच से प्रैक्टिस करते हैं, बाईस यार्ड से आप प्रैक्टिस करते हैं, तो थोड़ा सा आपको मुश्किल होगा। पहले आपने क्या करना है, लेंथ को सही करने के लिए, मतलब परफेक्ट डालने के लिए लगभग आधे पिच से आप बॉलिंग करना। आपने आधे पिच से कंटिन्यू एक जगह पर वही जूता रख के प्रैक्टिस करना है, फिर चार कदम पीछे बढ़ाना है। जब थोड़ा सा करीब सौ बॉल दो सौ बॉल आप उसमें प्रैक्टिस कर लेते हैं तो थोड़ा सा पीछे जाना है, फिर वहाँ से पीछे से प्रैक्टिस करना है।
फिर ऐसे करते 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 आपने जहाँ जहाँ से आपका एकदम सेट होते रहेगा, यहाँ से मेरी perfect yorker जा रही, फिर पीछे लास्ट आप फुल लेंथ से आप फुल पिच से आप बॉलिंग कर सकते हैं। उसके अलावा हाथ को आपने एकदम सीधा रखना है। कई लोग ऐसा कर देते हैं, हाथ का ये जो है ना, ये सिर्फ बाउंसर के लिए काम आता है। अगर आपने यॉर्कर में आपने ऐसा कर दिया तो आपका यॉर्कर नहीं जा पाएगा, क्योंकि यॉर्कर जाना चाहिए सीधा। ऐसा कर लिया तो बॉल नीचे को चला जाएगा, इसलिए इस इस बात का भी एक ध्यान देना। उसके बाद नेक्स्ट आता, आप तीन जगहों पर यॉर्कर मार सकते हैं, बैट्समैन के पैरों में, मिडिल में और ऑफ यॉर्कर। आपने मैक्सिमम देखा होगा कई बार बिल्कुल वाइड लाइन के एरिया में यॉर्कर मार देते, वो सबसे बेस्ट होता है बचने के लिए। उसमें आप फील्डिंग का सेटअप थोड़ा सा चेंज करिए और wide yorker डाले, बिल्कुल जो जो है जो वाइड का जो लाइन होता है उससे थोड़ा सा अंदर। उससे क्या होता है, अगर बल्लेबाज लेग की तरफ जा रहा है कुछ इस टाइप से, तो आपने उस एरिया में प्रैक्टिस कैसे करनी, जैसे आप हम सीधा सीधा फेंक रहे, थोड़ा सा हाथ को ऐसे मूव कराना है। अगर आप सीधा डालेंगे तो सीधा आएगा, थोड़ा सा मूव कराना, उसके लिए आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस ज़्यादा करनी पड़ेगी। यहाँ से थोड़ा सा आपका लाइन एकदम उसी बॉलिंग का एक्शन सेम आ रहा है, थोड़ा सा जब बॉल दोगे तो हल्का सा इधर को, ये हल्का सा ऐसा करोगे, ये आपको प्रैक्टिस करके ही समझ में आएगा। जब आप प्रैक्टिस करोगे ऑटोमेटिक आपके समझ में आता रहेगा कि मैंने क्या क्या आगे करना है। बाकी दोस्तों ये चीज़ें आप कंटिन्यू करीब पंद्रह दिन बीस दिन करिए, खूब ज़्यादा, जितना ज़्यादा आप करोगे उतना ज़्यादा आपका perfect yorker बनेगा। अब मैं आपको ग्राउंड पे बताता हूँ किस टाइप से आपने बॉलिंग को फेंकना है।